इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 19 मार्श 2013 विश्वास की घोशना मैं घोशना करता हूँ कि मैं विशेश, असाधरन और अलोकिक हूँ मैं घोशना करता हूँ कि मेरे जीवन पर सुख का अभिशेक है इश्वर सदा मेरे सामने है उसने टेड़े मेड़े स्थानों को सीधा किया है उसका जुआ आसान है और उसका बोज हलका है मैं संगर्श नहीं करता जो पहले मुश्किल हुआ करता था वह अब मुश्किल नहीं है मेरे जीवन पर इश्वर की कृपा और आशिरवाद ने बोज को हलका किया और दबाव को दूर किया मैं अपनी सारी चिंता एक बार और हमेशा के लिए उसको समर्पित करता हूं क्योंकि वह मेरी देखबाल, चौकसी, प्यार से करता है यह मेरी घोशना है दिवे स्वास्त की स्विकारोती मैं इश्वर की संतान हूं इसलिए मेरे बारे में सब कुछ सम्रद है मेरा स्वास्त और अर्थ व्यवस्ता सम्रद है इश्वर का आशिरवाद मेरे जीवन में काम कर रहा है उनकी प्रग्या और स्म्रदी मुझ में काम कर रही है उनका स्वास्त और शक्ती मुझ में काम कर रही है इश्वर की महिमा मेरे पास वह होगा जो मैं कहूंगा येश्व के नाम में योहन चौदा तेरा मैं मजबूत हूँ मैं स्वस्थ हूँ मैं धन्य हूँ मैं धनी हूँ मैं शक्तिशाली हूँ मैं अभिशिक्त हूँ मैं स्वतंत्र हूँ मैं इश्वर का प्रिय हूँ, मैं इश्वर और मानव जाती का क्रपा पात्र हूँ मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाहता हूँ, न की जो मैं देखता हूँ मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ मैं अपने प्रभु के दर्बार में ताड के पेड की तरह फलता फूलता हूँ मैं हर मौसम में प्रचूर मातरा में फल उत्पन करता हूँ मैं प्रभु में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ और बुड़ापे में भी मैं ताजा और फलता फूलता रहूंगा मेरा पत्ता मुर्जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वैं येश्यू के नाम में सम्रिद होता है चीजे हमेशा मेरे लिए येश्यू के नाम में काम कर रही है मैं मसी येश्यू में हर आध्यात्मिक आशिरवात का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ, मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है, मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भोतेक शरीर में रहते हैं, मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है, मेरा अंतर्मन सुनता है, प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देता है, और मेरा शरीर पालन करता है येश्यू के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूं इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेश अस्पष्ट और व्यक्त होता है मैं अपने शरीर के हर विवरण के लिए जीवन बोलता हूं मैं अपने मनुभाव से बात करता हूं परिपून बनों मसी के मन अनुभाव की तरह और मैं तुम्हें परमेश्वर की वच्चन से संड्रेकित होने की आग्या देता हूँ मैं अपने सनाईव और नसों से जीवन बोलता हूँ मैं अपनी मासपेश्य और सनाईव बंदन को ताकत बोलता हूँ मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ, मैं अपने फेफडों और उत्तकों से सामान्य वेंटिलेशन और परफ्यूजन अनुपाद बनाए रखने के लिए बात करता हूँ मैं अपनी किडनी, लीवर और अगनाशे को पूंटा बोलता हूँ मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है, मेरी हड्डिया, जोड, काटेलेज, संड्रेखित, मजबूत और द्रड है मेरे पूरे उपरी और निचले अंग उतकश रूप से कारे करते हैं, मेरी आखें सपश्ट रूप से और पूरी तरीके से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन, मेरी तवच्चा एक नवजाच शिशू और ईश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनी और स्वस्थ है मेरे बालों के रूम कस गए हैं, मैं अपने बालों को इस्तिर रहने की आग्या देता हूँ और जहां व्रदी की आवशक्ता होती है, मैं अपने रूम में विकास छोड़ता हूँ मेरे दात, मसूडे, जबडे की हड्यां और तंत्रीका और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ, मजबूत और परिपूर्ण है मेरे सभी हार्मोन और नियोरोकेमिकल ट्रांस्मीटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामन जस्य में हैं और अपने कार्यों को सामानी रूप से निश्पादित कर रहे हैं मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खादेपरदार्तों को पचाने, अशोशित करने और आत्मसाद करने में सक्षम हैं और चया पचया अफशिश्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सर्जित होते हैं मैं खाने, तकनीक, मीडिया, शिथिलता, गपशप, आलस्य, अधिक नींद, सुस्ती और बाद्देखारी खरीदारी में सभी प्रकार के वैसनों शराप, निकोटीन, ड्रग्स, व्यूधातिमान, अत्तरिक भोग को कैद करता हूं और मसी की आग्याकारिता में लेता हूं इस भी बनाया है, वे मेरे लिए जीवन और चंगाई है, इसलिए खादे प्रदार्टों, धूल, जानवरों, आदे अलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है, इश्वर ने मुझे इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है, मेरा प्रजन अंत्र प्रयाक्त मात्रा में और अच्छी गती शीलता वाले शुक्राणों का उत्पादन और जमा कर रहा है, मेरा प्रजन अंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है, जनम तक ग्रून की रक्षा और पोशन कर रहा है, मेरे शरीर का हर अंग, हर कोशिका पून्ता में कारे करता है, जिसक प्रकार की खराबी और विक्रति को येश्यू के नाम पर मना करता हूँ आमेन मेरा संपूर मानव शरीर, रचना विज्ञान, चया पच्चे और शरीर क्रिया विज्ञान मसी येश्यू में परिपूर है महिमा, हालेलुया, आमेन पिता ईश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ